हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यूएस, यूके, कनाड़ा आपको जहां का भी वीज़ चाहिए ना मिल जाएगा आप ऑफिस में पेपर लेके तो आओ हाँ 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 अच्छा वह तुम आगए मैं तो तुम्हें कॉल करने वाला था क्या बात है भाई हमारे बारा लाग देने का इरादा है कि नहीं है बारा लाग छोड़िए बस्टी जी पहना ये बताइए मेरा भाई गुरुपीत का है ये क्या बात हुए संजे तो पूरे पैसा देने का टायम आया तो पूछो गुरुपीत का है बस्टी जी का है मेरा भ तुम लोग, यार, सबके सब ऐसे मूलेट काके बैठोगे, तुम्हें जानी पाऊंगा, बोल देता हूँ. ए, प्रीति, सानी, असो, यार, ऐसे क्या आजम ऐसे बैठे हो? ओर, ओ, संजे, तुझे क्या अलग से बोलना पड़ेगा? असना, यार? पूट! अच्छे सब पड़ने, बठा, और मम्मा को तंग नहीं करना, ठीके? एक साल बाद में तुम सबको लेंडन लेजाओंगा, मेरे साथ. अब यह मुष्करावव, नहीं, मुष्करावव, थोड़ा, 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 थोड़ा! सिम्रान, अब तुझे में गुद्गुद्धी करने पड़ेगी? हास ना? हास? जाजमा बेटते ही फोन करना? नहीं, मतलब प्लेन में फोन बंद करना पड़ता है सम्रा, में मुंबई पहुच्छते ही तुझे कॉल करना, ठीक है? ज्यान लखना है? तंगे, अपनी भावी का, प्रिती संभी का खायल रखना है. चला, वे जाओ या नहीं, चलता हूँ. प्रिती मुंबई से लंदन वाली फ्लाइट में बैठा था? बस्टे जी, आठ मैई को भाईया ने मुंबई पहुचकर भावी को फोन किया था. कहा ता, रात की फ्लाइटे लंडन की? हाँ, सिम्रन, बहुच गया मुंबई. बस एरपोर्ट के बाहर निकले, गड़ी में बैठे. अरे ने, ने, वो लंडन वाली फ्लाइट तो रात को है ना? हाँ, अभी कहीं ले जा रहे है ठहराने. अच्छ जी, खाना खाया? हाँ, खाया, खाया, खाया. और पानी पिया? पानी भी पिया? अरे, शिवरन, अब मैं क्या बोल रहा हूं? सुनना, मैं ना तुझे अब लंडन पॉचके ही फोन करूंगा. अच्छ जी, सुनिये, वो बैग में ना डबा रखा है. घर के प्रॉंट है, खा लेना. खा लूंगा. अच्छ जी, तो कहा था, गुरुपीत ने? हमारे एजेंट ने आट तारह के रात को गुरुपीत को मुंबई से लंडन वाली फ्लैट पर इठा दिया था. भासी जी, भाईया ने कहा था, लंडन पहुचके बाभी को फोन करेंगे. अच्छ झी दे में पहुचा था. मुझे आजए था, भासी करेंड़ उनकर के व कही पोन करेंगे हैं. भासी जी, जी, मेरे भाईया के लंडन के दोस्ट जस्पाल जीसे भी फोन करके बूचा. हलो ज seventy जी बोल रहा हूं मैं Sanjay अहुजा गुरुपीरीत का छोटडा भाई सन्जय और वह उर्व गुरुपीरीत कैसा है ज प्तो लंडन के लिए निकले है आपसे म्मिले किया हो अच Monday लेकिन मुझे नहीं मिला वह अभी तक बल्कि मैं तो उससे पिछली वार मिला था मार्च में वो भी गाउं में तो भाहिया आपसे मिले नहीं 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 सन्जेक गुफिच जी ऐसे नहीं है उन्होंने मुझे कहा कि लंदन पहुंचती ना सबसे पहले फोन करेंगे उसे साबस्तो नहीं नौ तरीक को फोन करना जए था आज तो बारा तरीक हो गए है मैं सेजी मैं 12 तारीक को आपके आफिस में आया, 13 को आया, 14 को भी आया, आपको आपको आफिस नीबन दा, इसके हनावा भी मेरे पास बहुत सारे काम है संजाए, मुझे मेरे पैसे चाहिए, गुर्पीत नो तुमने का था कि उसके लेदर पुछने के बाद मुझे मेरे 12 लाक मैं कुछ दिन के लिए बिजी था, सामने से कॉल नहीं कर पाया, तो पैसा लाने का वे तुम यह नहीं कहानी लेकर आ गया हो, कि गुर्पीत लंडन नहीं नहीं पहुचा जाने के लिए वो निकला था, या वो अपनी मंजिल तक पहुच गया था, पर अब वीजा एजेंट को बकाया रकम देने से बचने के लिए अपने भाई के साथ मिलकर कोई खेल खेल रहा था, गुर्पीत का केस देश में फैली अवैद मानव तसकरी और इमिग्रेशन गिरो चलाने वालों का पिटारा खोलने वाला था, काम होने के बाद 12 लाग बचाने के चक्कर में तुम हमने बहुत महनत से जोड़ेते हैं चलो कम से कम तीन सवा तीन लग तो आजेंगे यही रह की कुछ कर लीजे ना अरे सिम्रण, ए सिम्रण, जाने देना मुझे, मैंना बहुत पैसे कमाना चाहता हूं उस जस्पाल की तरह लंडन जाकर और यह सब मैं तुम लोगों के लिए तो कर रहा हूं, एदने काम करकर के ना हातों की लकिरे गिस जाती है, किसमत नहीं बदलती है, मुझे किसमत बदली है, और मैं हमारी किसमत बदलूँगा, पापा, मैं आपको लेंदेन नहीं जाने दूँगी, अच्छा, यह जितना है उसमें मैं और बच्चे खुश है मु ज्यादा कुश ही मिले है, तो कोई दिक्कत है तुम्हें, अरे वहां जाकर ना हमारी किसमत ऐसे ऐसे बदल जाएगी, देख ना तुम लोग मुझ तो समझ में नहीं आ रहा है, यह लंडन जाने का क्या बूच सवार हो गया आप पर, किसमत बदलने का बूच सवार है, अज आ मुझे बता, यह जस्पल के पास क्या था यहाँ, कुछ नहीं, कुछ नहीं था, आज उसके थाड़ देख, रनविरपुर में दो-दो कितना भी कमाले रोटी तो भई खाने है, भहिया, यहाँ मेहनत करेंगे तो कम से कम अपने देश में तो रहेंगे हम, वहां हमारा कौन है, अजय, मुझे पता, क्या अच्छी जिन्दग यहने का हमें हक नहीं है, कुछ वहां मेहनत करेंगे न, तो पाउंड में कमाएंगे, तो ँझे पता है, एक पाउंड याने नब्वे रुपये, नब्वे रुपये, अजय, वहां जितना मैं महने में बचापांगा न, बातासार साल में नहीं कमा पाऊंगा, जसवाल दिन का थीज पाउंड कमाता है, सता है सुर रुपये, पता है गुरुप्रीट, इस बारना मैं मुरिट सर एक और फ्लेट के लिए आया हूँ, अगले अपते दील हो गई ना तो वापस. एक और फ्लेट अमरिट सर में? तो तो अमारे काओ का एरो है. बट अच्छा. अच्छा. मुझे बता की वो अंग्रेजी बोल लेता है क्या त तो अपन किसी से काम है क्या? अए वो तो है. अग्रेजी बता के तु पहुंचा कैसे वहाँ? अच्छाना गाया था तो फिर पता चरहा तू लंडन में तो पता चरहा तू पासपोर बना कर पॉज गया क्या? एदरा मैंने न एक एजिंट पकड़ा का लो धियाना का था बस गुषा दिया उसने अंदर. गुषा दिया? हाँ, ऐसी है? लेकिन वो छे साल पहले हुआ था अब तो प्रॉपर वीजा लगता है यह जब मुझे बताना तो कहां बना सकते है वीजा यही अम्रसर में बनेगा पतागर लेकिन यारा जरा समाल के अग बहता है इसलाइम लेक यह जब बहुत है लेकिन लाइफ की वेल्यू है सर बहुत सारे एजंट से पूच्ताच करने के बाद गुरुपरीद भाहिया ने रहुल बसी से वीजा के लिए बात कि अब इन अपने जेवर बेचे मेने सेविंग तोड़ी और दोलाग रुपे दिए लेकिन बागी के अठारा लाग भी पहले ही देने में लेकिन बागी क इतनन की जानते और हमें बदर तुपरे मार्केट के लगाने के बाद यहां है बाखियों का हम 25 पच्चिस लाग में काम करते हैं तुमारे कहने पर हम 20 mau कर रहें हमारा कार औग पक्का हौता है अली पासपोर्त अली वीजा वर्क परमिट के साथ ने ठीक है बाई साब लिभ इतने सारे पैसे एडवांस में कैसे दे देदेंगे यह यार इतना बड़ा ओफिस लिए बएठे हैं इतने सालों से बएठे हैं बाग थोड़ी जाएंगे बाई मतलब लंडन तो मैं जा रहो ना मेरे भाई मेरे बीवी बच्चे सब इहीं पर हैं मैं ज्यादा से ज्यादा और आपको फिलाल अभी के लिए छेलाग दे सकता हूं बागी का खेद भीच के यूभी मतलब फारा लाग है वो आज़ा सर अरे बलजीत दो मिनिट दो मिनिट दे आप लोग भी कमाल करते हैं लंडन जा कि करोड़ों कमा हो गया है लेकिन लागों के लिए जिख जिख कर रहा है आप लोग हमने राहूल बस्री को आट लाग रुप एडवास दिये थे और जो खेद बेच कर बारा लाग रुपे मिलें वो मेरे पास रखे और से पैसे बच करें उन्होंने काता लंडन पहुंचती फोन करेंगे नौ तरीक को पहुंच जाना चाहिए था पर आज तो पंदरा तारीक हों गये साब राहूल बस्री भी मुझ पर इजाम लगा रहा था यसे आप शक कर रहे हम पर क्या गुर्पीत नहीं बताया था कि मुंबई से लंड कि देखो राद में फ्लाइट है तब तक तुम लोग नहाद हो कि अपना खाना मना का कि आराम करो समद निकालो है कि अधिक क्यों आए तो समर को बता रहा था कि पैसे वैसे नहीं देने बड़ेंगी अपाजी मरवाय क्या तेरे बोल तो मुझे भी बता ना थे कुर्पित लंडन में इन लोग एजेंट एरपूट के बार हमारा वेट कर रहोगा ठीक इसके पास मारे फोटो वीज़ अगरा कि कॉपी होगी ठी है कि अगर फिर क्या एजेंट कि इन्ने ज़से घच गया है कि अगर तो प्र गया कि बहुए्ट पैसे देने है धेरे बड़ेगा लिए और यू आठी इंदर्ड़े है नहीं पड़ेगा अभाराज यार्ण अगर जग है हम आगे लिए महाँ, और यह बात समझे लो, महाँ पहुझ गए, तो कोई भी देश किसी को ऐसे भारनी निकलता. मैं चुप गए, तो पैसे बचेंगे, और आगे विजे तो नौक्री मेली जाएगे हैं, अब लोग को. जै, कर सकते हैं गया? मैं तो ऐसी करने वाला हूँ, आप तू सोच लेए. जै, राउल बसी का फोन स्विच्छ ओफ आ रहा है. अविगा साम, अपना फोनी बंद कर दिया है, अज़ चुबाई में उसको ऑफिस गया था, उसके था जगणा भी हो था मेरा. साम, मेरे पति कहा हैं, साम. मुझे बहुत चिंता होरी उनकी है. सर, सर, यह डालो बसी का फोन स्विच्छ. पर यह तो बंद है. सुबह, यहीं बात हो थी, सार, हमारी. अध्यान मुझे को फोन स्विच्छ बंगतर के चला गया है. कहा है रता है, मुझे सार में? अध्रेस अध्रेस तो नहीं है, सार. अध्रेस तो नहीं है, सार. अक्सर, यहीं मुलाकात हो थी यहारी. एक मुभाइल नंबर है, वह आपको देगी दिया था. तो यह काम कर, कली चक्कर मारे यहां. पर अकर रावलबसी मिले, तो तुरंट फोन कर. सर, मेरे भाई गुरफ्रीद का पता नहीं चल रहा है. वो लंडन नी गया, तो कहां गया होगा? यह गुरफ्रीद लंडेन के लिए निकला है, उसको ट्रेस करने के लिए कुछ तो चगिए ना? तुम लोगों को उसके फ्लाइट के बारे में भी कुछ नहीं बता है? आने तो यह रावलबसी को, सब वही बताएगा. ड्रामा ही है, बंदा एलिगली गया होगा, और यहां यह लोग नाटक कर रहे है. सब पैसे बचा रहा है, और कुछ नहीं है. यह जगन पकड़ा गया अमबाला में, उसके ट्रांसफर के भी पैसे है. मंबी, पापा का फोन अब्बे नहीं लग रहा क्या? उनका फोन तो मुम्बेजान के बाद से ही बंद है. ना चाने किया सूजी लंदन जाने की. बापा को तो जाना ही नहीं चाहिए था. मंबी, चाचु क्या बोल रहा है? तेरे चाचु तो वीजा एजन्ट के पीछे पड़े हुए. तो नम्वीपफ कोल्ड इस कानुदी स्विच्टॉप. पांच देन हो गया है, भावी. ना तो रहूल बसी फॉन अन्ट कर रहा है, नहीं ओफिस कोल रहा है. आक तो डढ़ लग रहा है, संजा. उनको प्रीची ठीकतु है ना? अभी मुझे खुद कुछ समझ में नहीं आ रहा है. तीन बार जाश्वाल जी को भी फोन किया था. तो उन्होंने भी फोन उठाना बंद कर दिया. संजे? या गुरप्रीत अहूजा अपने प्लान के मुताबिक लंडन पहुचकर कहीं छिपकर बैठा था? क्या अपने छोटे भाई संजे और पत्नी सिमरन को फोन ना करने के पीछे भी गुरप्रीत की कोई चाल थी? क्या छोटा भाई और पत्नी गुरप्रीत को लेकर वाकई फिक्रमन थे? या फिर ये कोई दिखाबा था? अब संजे को एक कॉल आने वाला था मगर ये कॉल लंडन से गुरप्रीत का नहीं बलकि सब को चौकाने वाला कॉल हैलो? हमें मालूम है कि तो पुलिस के पास गया था तुम रहो का सारा प्लान जानता हूँ बस्ती जी मेर भाई कहा रहे? तेरे भाई ने ना कुछ जाद ही हो शहरी दिखा दी है हमारे एजंट से बच्कर के निकला है वो बस्ती जी मैं अपसे पूछ रहा हूँ मेरा भाई कहा है? तू सिगर मत कर हम भून निका लिए उसे और वहीं लंडन में पकड़वा दें अगर तू अपने भाई के सलामती चाहता है और तू चाहता है कि हम लंडन गौवर्मेंट को तेरे भाई के बारे में ना बताएं और वो सही सलामत बावपस आज़े तो संजय बारा लाग रुपए मेरे चुपचाप मुझे मिल जाने चाहिए मेरे भाई से बात करवाई है पहले सुना नहीं तुने तेरा भाई हमें चक्मा देकर के लंडन में कहीं छुपा बैठा है लेकिन वहां हमारे बहुत आदिम तो निगालेंगे उसे और फेर उसके साथ क्या सुरूप करेंगे तेरे उपर है बारा लाग दे देगा तो हम पत मेरे बात करवाई है और हलो अरो अरे लोगों डिपाई को बना का अंइक है रहा हुएँ वह पास भी वह देढ़ करो उसने नवील्ग Boulevard बढ़ाखे PayPal और गुछ बदा प्लीज साब बलत करो, मेरे भाई को बजालो, सर्फ. सर्फ, संजय को लेंड लाइन से कॉल आया, पीसियो का नंबर है. लोकेशन क्या है? दिल्ली, चान्नी चॉक एरिया. सर्फ, राहूल बसी वापिस नहीं आया, उसका उफिस अभी भी बंद है. संजय हुजा बोल रहा था कि उसका भाई किटने एप गड़ा है. एक काम करो, सबसे पहले इसका फून टैपिंग पड़ा. सर्फ, किटने एप सब ड्रामा है. बात ये कि गुर्पीद लंडेन जाने के लिए निकला था. मुझे लग रहे हैं बंदा इल्लीगली मां गुजग गया और अब एजेंट की पैसे नहीं देना चाहता है. इसलिए सारा रायता फेलारे. सब पहले मुझे भी ऐसे ही लग रहा था. लिकिन अब ये सबकोच एक इल्लीगल राकेट जासा लग रहा है. सचिन, अर्जेंट में राहूल बस्ती के लिए सर्च वारान डिकलो. देख वंदर क्या है. हरी ट्रोज खुल को चेक करो. सब भार निकालो. सब. येस, सरु. सरु. अंदर कुछ भी नहीं है? जबता है बस्ती सबकुछ अपने साथ लेगे. बिल्डिंगा सेक्रेटरी बोल रहा था, ओफिस बस्ती के नाम पर ही. सरु, ये केस जितना जमीन के उपर हो, उससे कहीं ज़्यादा जमीन के अंदर है. वह ना छे साल से काम करने वाला बंदा ही है, राहूल बस्ती. संजेक ये एक कंप्लेंट पे सब कुछ साफ करके तो नहीं भागता है. मतलब ये बंदा जो भी कर रहा था, शायद इसकी कंप्लेंट ही पहली बार हुए. सिर, राहूल बस्ती का सिम कार्ट उसके ओफिस अड्रस कही है. सीडियर में जो नंबर से उने कॉल किया? ये सर, राहूल बस्ती के पिछले दो महिने के कॉल रिकॉर्ड के जादा तर नंबर स्विच ओफ है. मैंने सभी नंबर की डीटेल्स मंगवाई हैं जिन्होंने भी राहूल बस्ती को कॉल किया है. किसी का तो आड्रस मिलेगा, तो उनसे फेस्टो फेस्टो फेस्ट की बात हो जाएगी. पर ये कुर्पी दावजो के फोन की लास्स लोकेशन मुंबई इखा रहा है. पुनाट तारी की रात को ग्यारा बजी सुष्ट रफोर. राहूल बस्ती यूके, युएसे, करेड़ा, उस्टेलिया, सब जगे की विजा लगवा था. इन कंट्रीज की एम बेसी, विजा ओफिसे, सब जगे बात करो जहां पर इस तरह की अप्लिकेशन दी जाती है. नियरस दिल्ली होगा? जी सर्फ, हमें इस बस्ती की तलाज भी शुरू कर देने चीए. और सर्फ, जहां गुर्प्रीट ने फ्लाइट लेने से पहले सारा दिन बिदाया था, तो जगा का पता लगाने के लिए मुंबी बुलिस की हैप लेने बड़ेगी. सर्फ, यह जो बस्ती का कॉल आया था संजे को बारा लाख रुपे के लिए, यह पक्का एजेंट लोगों का खेले. रहुल बस्ती के कॉल रिकॉर्स में जितने भी लोग हैं, सबसे बात करो. किसी से कुछ ना कुछ पता जरूर चलेगा. सर्फ, बस्ती को गुर्प्रीट के बदले बारा लाख रुपे चाहिए ना, तो दे दो उसे, मैं घर गिरिवी रखे ना, गुर्प्रीट जी के लंदन की वापसे का टिकेट का पैसा देती हूं. भावी भाईया के सामने पैसो की कोई कीमत नहीं है, और रहूल बस्ती दुबारा फोन तो करें, ओफिस खोल नहीं रहा है, उसका फोन भी बंदा रहा है, और पुलीस बता रही है, जिस नंबर से पहले फोन किया था, वो दिल्ली के किसी PCO का नंबर है, संजा भाईया, संदू का नाम सुना है, बलजीत संदू, अपने नानक कलन गाउं का रहने वाला है, एक बलजीत संदू आये तो था राहूल बस्ती से मिलने के लिए, आ जा सर, अरे बलजीत, दो मिनित है, भारबट तो से मिलता हूँ, यह भाईया, क्या है, वो एक दोस ने खबर दी है, क दी हम का यह मता है, हलो, जी, मैं सिस्टेंस अब इंस्पेक्टर लवलीन कौर बोल रहे हूं, रन्वीर कुल पंजाब पुलीस के, जी मेडम भुलिये आप कौन बोल रहे हैं, गुलाम रसूल नाम है मेरा मेडम, आप रहूल बसी को जानते हैं, रहुल बसी को जानते हैं, अमरिट सर्वाला उसके कॉल रिकॉर्ड में आप से ज्यादातर बात होती दिखिए राहूल बसी जी बसी वीजा सर्विस नाम की फिर्म है इसकी अच्छा बसी जी हाँ मेडम जानता हूं अच्छी तर जानता हूं मेरा मुंबई में इतरवाडा में एक रावल एजन्सी तो यह यह राहूल बसी जो है हमारे हैं से टिके इंग करवाद है लेकिन आप क्यूं पुछराए मैंडम यह राहूल बसी सब है कहां पर अमरिक सर में शायद लॉफिस हुनका यह नहीं है परार है परारें लेकिन क्यों मैंद्सी आप से टिके Acting करा ता किसी से गुर्परit Ahuja कि अपनाम के टिकेट कराई कि उसने मुंबई से लंडन नौत अरिक अर्ली मॉर्नी के फ्लाइट वो तो चेक करना बड़ेगा मेरे यहां बहुत सारे टिकेट बंदे मेरम चेक करके आप मुझे इसी नंबर पर कॉल बाक की जिए बस पांच मिट फोन करता हूं वापस गुलाम रसूल गुलाम ट्रैवल एजन्सी इत्तर पड़ा यही एड्रेस है ना मंधिप हागोविंध यही एड्रेस है रावल बस्ती के कवल रिकॉर्स में बस यही एक नंबर एक्रिम मिला है उस्ताज तो करो इससे ठीक है अमंधिप अभी उठवाता हूं उसको और गुर् कि यह जीए का घर है चाचा बलजीट का घर है ही आव उत्तर को अपके ज़नादेंगे मुझे बात कर रहे है यह जरूरी बाता है चाचा उलादेंगे आप कर गुर्परीता हुजा के नाम से लंडन की टिकट तो बुख उई है नाइंथ में अली मॉनिंग देगे इसे साब से गुर्परीद को सुभे सुभे 9 में को और साड़े 10 बजे लंडन में होना चाहिए था टिक्ट तो है पर लगता नहीं है गुर्परीद ने इस टिकट से लंडन के लिए टरभल के आ होगा समय ने एयरलाइन को एक टिकट मेल किया है एक दिन का टाइम मांगाया है बताएंगी कि इस टिकट पर ट्रावल हुआ था या नहीं अदा कि अभी तक हमारे हाथ कुछ लगा नहीं है और साफ लग रहा है कुई बढ़ा चूंद है जोलतू है सां छे साल से काम करने वाला है राहूल बसी किस को कहां कहां भेजा होगा इस तरी इसकी ओफिस में एक रिकॉर्ड नी मिला सां सब साफ कर दिया कागस का एक छोट यह जोड़ा है बलचीत तुन जो लंदन के लिए निकला था ना अरे हालत दे किसकी पुत्तर मार खाके आया है पता नहीं कौन से लंदन गया था कि मेरा भाई गुरुपीट से मिला था ना का है वो है कि मानी जानते है लंदन चला गया होगा है तु कि वापस आगया पर कहां से वापस आया है यह क्या बताएगा पुत्तर इसको छुड़ाने वास्ते मुझे बेचकर तीन लाग चुटाने पड़े पड़े माचीत, मज़े बताते हैं मेरा भाई गुरुपीत का है? वे, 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 अम्रित सर का टिकेट समझा, वो रिवली स्टेशन यहांसे 15 मिरट दूर है, सामने सिंगनल देख रहा है? वहाँ से रिक्षा मिलेगा तो, सूप चाप, ट्रेन पकड़ और निकल यहांसे, समझा? आप सुन भे, आप सुन, साले, वहाँ जाके किसी के सामने मुझ खोला ना, एक बाद या तक आना कालाज में भीना हमारे बोत लड़ते लोग हैं तुझे और तेरी फैमिली को ना उधर इच काट डालेंगे, साले, समझाया? यहाँ? गुर्प्रीत तेरे साथ थाना, बलजीद, बोलना? अथा हुँ, लेकिन मचे नहीं पता अब कहा है वो? उनलोग अन्हें गुर्प्रीत को लंडन्डन भेज़ दिया होगा, उसके बारे मैं… अब मैं कुछ नहीं जानता, उनलोग ने उझे कमरे में बंद करके बहुत मारा. अलजीद, कहा हुआ यह सब? मुम्में में कहा है? बता नहीं सजेद, वो लोग हमें एरपोर्ट से कहीं ले गए थे, कहां यह नहीं पता. बलजीद, तुझे इतना मारा क्यों? और वापस क्यों भेजा? लंदन क्यों नहीं जाने दिया? मैं भी इससे बूछ रहा हूँ, लेकिन कुछ बता ही नहीं रहा है. अस उस दिन इसका फोन आया. मेरी जान बचाओ, मेरी जान बचाओ. पाबाजी, पाबाजी, तुझे आमरिसन जाओ, और राहन बासी को पासला एक्रभण दे दो, एक लोग भाण दाने के लिए. अलो, बलजीद! बलजीद, कहा है तू? मैं अम्रिटसर का एड्रेस बेज रहा हूँ आपको पैसे दे दो और मुझे अपाचा लहाँ पापाजी देख बलजीत जब तक तू सच नहीं बताएगा कि तू कहा है और तुझे पैसे किस लिए चाहिए तब तक मैं पैसे नहीं दूँगा पापाजी, मैं जैसा बोल नहीं वैसा ही करो पापाजी मुझे मार देंगे पापाजी पतानी कौन था वो राहूल बसी इसे छोड़ाने वास्ते मुझे अम्रिटसर जाके उसे पैसे देने पड़े मेरा पुतर बलजीत कहा है? कहा है वो? पैसे पैसे तो मैं ले आयो भाईसाब ये लिजे ये लिजे, सारे पैसे लायो बलजीत कहा है? आज पैसे दे दिया ना एलो से छोड़ दे यह क्या बात हुए? बलजीत कहा है? अरे ताव जी आप आराम से घर पर जाओ आज पैसे दे दिया ना जोड़ देंगे उसे और परसों भापके दर्वाजे पर हो आज़ आज़ तुझ जानता है ना मेर भाई गुरुपरिंद का है मैं खुछ नहीं जानता संजर अना ही फिर से इन सब में पढ़ला चाता हुँ कदा साला आणी किसके चक्कर में आके लंड़न जामे में कला था सर्थ में टेली और मुंबई दोनों जगा की विजा ओफिस इसमें घुर्पीद आउज़ा का पता किया जीजा थोड़िये सर उनका कहना है कि उनके पास इस नाम के कोई अप्लिकेशन अप्लिकेशन नहीं तक नहीं सर अप्लिकेशन नहीं दी गई मतलब 100% फेक विजा दिया गया है सर विजा नहीं सर मैंने पासपट ओफिस भी कॉंटाइक किया उनका भी यह कहना है सर गुर्पीद आउज़ा कि उसके एड्रेस पर एप्रिल के मैंने में कोई ततकाल पासपट बना है नहीं सर पता नहीं सर गुर्पीद पहला या और भी के कांड की हैं लोगान शयाद मुंबई क्राइम प्रांच को गुलाम रसूल से कुछ मिला हो राहूल बस्यर उससे क्रेक्टेड रैकेट से कोई ना कोई क्लू मिला हो गाँ रैकेट साब मैं टिकेट बुकिंग का काम करता हूँ ट्रावेल एजशी है मैरे अब चाहे तो ब बस साब पंजाब पुलिस भी फोन आया था मैनने उनको भी टिकेट का कॉपी दिया है ऐसे ही फटावट ये भी बता दे गुलाम अभी कहा है गुर्पृध ते मेरे को नहीं पता साब मैं कैसे बता सकता हूँ साब मैं सिफ टिकेट बुक करता हूँ वो भी ऑन लाइन तर एक रेयर डर्ड इशू कराते हैं, राहुल बसी के नाम का. पासपोर्ट फर्जी, वीजा फर्जी, टिकेट बुक होने के बाद कैंसल हो जाती है, चलके रहा है गुलाम रसूल, कहां गया गुर्पृत? साथ मुझे सच में नहीं पता, मेरा टिकेट बुकिंग का धन्दा है साथ मेरे को बुकिंग पे कमिशन मिल और ये टिकेट पे कमिशन मिला, लेकिन साथ उसके बाद में टिकेट कौन कैंसल करवाता है, पासपोर्ट असली है, फर्जी है, मुझे कैसे पता चलेगा साथ ये ब लेकिर उसे बुरी तरह से पीटा गया था और वो सद्मे में था गुरप्रीत अहूजा कहा था राहूल बस्सी कहा छुपा हुआ था और क्या इस पूरे गिरोग का सच कभी सब के सामने आने वाला था साब, बलजीत वास इतना ही बोल रहा है कि वह मुंबई गुरपीत बहिया के साथ गया था इसके लवा कुछ भी नहीं बोल रहा है वह अभी कहा है बलजीत? यही पास में, नालक कला गाउं में सच्चिन, तुरंट लेकिया हो बलजीत को, पिए सब बलजीत ने कुछ बताया कि अभी कहा रखा है उन्होंने गुरपीत को? नहीं सब साब बलजीत के पिता जी ने राहूल बसी को पाँच लाख देके बलजीत को छुडा लिया मैं बारा लाख देने को तयार हूं साब तेरा पती को छुडा लीजे सिम्रण जी अब देदा जखिए हम आपके पती को ज़रूर वापस लिए हमें पस एक बार इस बात करने दीजे मुझे तो यह कुछ नहीं बता रहा है आपको कुछ बताया इसने पर अजी जी गल्दी तो आपने भी किया जब अपको कॉल किया था तो राहूल बसी के पास जाने के बजाए आपको हमारे बास आना चीए था तो वो लोग पक्का मुझे मार जेते यह सब तो जैसे गदे की बजे से हुआ है अमेशा लंडन जाना लंडन जाना आ करता था इतने पैसो में यहीं पर कुछ करके दिखा था तो आंते वो लोग बलजीट पता ली से पर बड़ोग मुझे मार देते और समर को भी मार देते अगर उसके पापाजी न उसके वास्ते पैसे दिए होते इस अमर कॉन है यही त अमरे साथी निक्ला दाएं? पाइसा, पुझे, क्यों पात्के रख्या? मेरे क्या मिगाला आपलो होगा? चोड़तों, नमुझे! पाइसा, पाइसा! चिल्ला, जितना दम है, दम लगांगी, चिल्ला. वगर मर भी गयाना, तो हमारी मर्जी के वगेर तुरी रूपी बहार नहीं आसकते. चिल्ला, और चिल्ला! 10 लाग, उन करेगा ना अपने बाग को? उन करेगा? खोल देख, बल्चीत मुझे खोल दे. कुरूपीत अभी तक वापस आया नहीं है. और हम समर घुग तक ने पहुच काए. तो समर सी पूछ लो. यह लीजे, यह नंबर है. 26 मही की रात को साढ़े नोव बजे बल्चीत ने इसी नंबर से कॉल करके पैसे दिनों काहा था. यह नंबर? 5598? यह यह नंबर. चाड डिजिट का नंबर थोड़ी होता है, परम्चीची? मुझे क्या पता? मैने नंबर पर ध्यान नहीं दिया. आप देख लो, इसी नंबर से कॉल आया था. जी मैने गुरुफड़ीत और भलजीत को आठ तारीक को आखरी बड़ देखा था. मुम्बाइ में कहां ले गए थे बुलो? एरपोर्ट के बार मिला था वादमी. हम तीनों को गाड़ी में बिठा है. पर कहां लेगा पता नहीं? था को नहीं? नाव नहीं बताया. और वी जानता था हमें. हमारे नाम का बोर्ट लेकर खड़ा था रपोर्ट के बाहरे. आप लोगों की फ्लाइट रात में उड़ेगी? तब तक रहने और खाने के अंतिजाम कर दिया है. और आयारो, लंदन जा के भूल मज जाना. नाम नहीं पता उसका. सा दूसरे आजूए थे सब्धा है, मुझे उन दोनमे इसका किसी का नाम नहीँ पता, लेकिं हमारे तक अम जा दोस्रा ओला था ता, वोस न मुझे बहुत मा रहा था. वालान जाए! वालान जाए! वालान जाए! ए कर दो कर दो कॉछें शुरो में बहुत प्यार से बात कर दा दें अंदर आओं का आओं खाओं आराम करूँ अरेण कर अशीद एर प्रोaden चला सब अरगें इतना बता था कि इत बाल चौडरा सब ता और आइवे ता मुझे तो जगह का पता ही नहीं चल रहा था कि कहां लही जा रहे थे मैं समार कुर्फीत हम लोग पहली बार मुंबाई कहते हैं हालो है कुछिती शदेश लेकर गया है नहीं पता सर लेकिन जहां वो लेकर गये थे हुआ पूंचने में काड़ी से करीबन तो से ढाई हंटे लगे थे समर तुम्हारे लिए वो नई जगा थी मैं समर से लेकिन दिमाग में थोड़ा जोड़ डालो तुम मुंबई में थे या तुम है मुंबई से बाहर कहीं लेके गए पता नहीं वो जगा एरपोर्ट से काफे दूर थी बहुत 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 ताइम लगा था वहां पहुचने हा लेकिन पुछ तो देखा होगा तुमने एक बोर्ट था उस पर कुछ सुपारी जैसा लिखा हुआ था जहां ले गए थे वहां आगे के कमरे में तीन-चर कंपीटर रखी थी वह हमें अंधर के कबणे मिलेते हैं आओ अंधरो, आज़ो, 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 आज़ो सामान रखके आपलो एकदम रिलेक्स हो जाओ, अराम करो है, तब तक मैं कुछ खाने के बंतो बस करता हूँ ठीक, कोई समस्या है? नहीं आज़ो, हमने वह सामान रखा, फिर गुर्पीत ने मुझे बुलाए इसके बाद क्या हुआ? मैं प्लान बना कर गया था कि टंडन में उनको चक्मा देके कायव हो जाओगा मैंने गुर्पीत को भी यही बताया है, पर मुझे क्या पता था कि यह लोग हमको ही ठक रहे थे मजीत पाजी, इधार आना कुछ पेपर पर साइन कराना है जी समर, तुम भी आज़ो, तुम्हारे भी कुछ पेपर्स पर साइन चेहे पर साइन करने के बहाने कमरे में ले गए फिर मुझे उस कमरे में बंद करती है कोई है, फोला मुझे जाने था मुझे कोई है, बचाओ भाई, यू मंजी रखे बचाओ मुझे मुझे बहस के क्यो रखे कोई है कोई है कोई है कोई है मुझे बचाओ मुझे क्यार जाने छोड़ दे मुझे क्या भी गाना मेरे अपका जोड़े मुझे मुझे पर उनकी आवास सुनाई पर भी दी थी पहले बलजीद की और फिर गुरुपरीद की पर उन लोगों ने मुझे मेरे पापा को फोन करवा मेरे कहने पर मेरे पापा ने चुपचाब और आवलवेसी को दस लाख रुपे दे दी और फिर उन लोगों ने मुझे अम्री सर का टिकर देकर एक जगह पर छोड़ दिया वो जो दो लोग थे उनमें से किसी का नाम पता तुमें नहीं उन दोनों ने अपना नाम नहीं बताया नहीं कभी आपस में एक दुसरे का नाम लिया अमंदीब मेरे पास ये गुर्प्रीद बल्जीत और समर के फोन का पीन पॉइंट लोकेशन आ रहा है एटलिस में ये पता कर सकता हूँ कि मुंबई के बाहर उनको कहा ले जाए गा था हाँ समर नहीं जगे बताई है गोवे सुपारी जैसा कुछ बोलो उसका ओफिस ताउन साइड में नाकपड़ा में सालों से वही टिका है पूश्टाश में इसका कोई इंवल्मेंट डिख नहीं रहा है पर हमारी रडार में है वो गोविन तुम अपनी एक टीम नाला सुपारा भेज सकते हो हम यह रहूर बस्ती के बारे में बता कर रहे है कि एक बड़ा रैकेट लग रहा है मुझे भी ऐसे ही लग रहा है अमन्दीप, केस में मेरी टीम से फूल कॉपरेशन मिलेगी तुम्हें तुम्हें, हम इस गुरप्रीत को कैसे भी करके ढूब निकालेंगे सर्फ, यह दो को इंटरनेशन राकेट लग रहा है सर् यह, कुछ अध लगा क्या? सर्फ, वह नंबर 5598 जिसे बल्जीत ने अब आपरम जीट से बात की उसी नंबर से समर्य भी अपने अपर को कॉल किया 5598, यह कैसा नंबर है? इंटरनेट फोन कॉलिंगे सर्फ, और IP अट्रस मॉस्को, रश्या मॉस्को? रश्या? सर्फ, पूरी साइब लगाई जाए तो भी ट्रेस नहीं हो पाएगा इंटरनेट कॉलिंग? हाँ सर्, मॉस्को थूरू हुआ है, हैकर नेट्वाग है तो यह कैसे क्रैक होगा जाता? क्रैक तो नहीं हो भाएगा, सर् उन्होंको ने बलजीत और समर को छोड़ दिया, लेकिन गुर्परीत को नहीं है मामला कुछ और ही लग रहा है, सर इन दोनों को नहोंने इतनी बुरीत रह से पीठा है तो क्या गुर्परीत को अभी भी पकड़के रखा होगा? सर मेर भाई के बारे में कुछ पता चला आपको कुछ बताया, बलजीत और समर ने संजे हमारी पूरी टीम लगी है गुर्परीत की तलाश में हम मुंबई क्राइम ब्रांच की भी हलप ले रहे हैं संजेन, पुलिस ने बताया कुछ? नहीं भापी चाचो, पापा लंदन गए है नहीं? पापा को लंदन जाना है नहीं चाहिए था बास पाइटा नहीं, रोध नहीं है मुझे भी पापा की बहुत यादारी है मुझे भापा की भापा की बहुत बड़ा राकीट है पर भाइया भाज गया इसमें क्यों जाना था इने विदेश्ट हैंने कितना मना किया था भापी भापी आप उमेद मत आरी है पुलिस के रहे हैं जल्दी भाइया को ढूंड निका लेंगे भाजी तो समर भी तो वापस आगे हैं भी ये भी जल्दी वापस आजाएंगे इन्वेस्टिकेशन टीम को अब भी इसका सही अंदाजा नहीं था ये रैकेट कितना बड़ा था गुर्पीत अहूजा के के केस के पहले कभी किसी ने भी इस रैकेट और फ्रॉट के बारे में बात तक नहीं था पीडितों की लिस्ट में ऐसे कई नाम शामिल थे जो फिरॉटी देकर अपने घरों को बातिस लॉट कहे थे ऑपरेशन तुरंट दिस्मेंटल कर दो एक चड़िया पुलिस के पास पहुची है ऑपरेशन डेंजर जोन में है तुरंट सेटप निकालो पुजिशन खाली कर दो फोन बंद कर दो चड़िया पुलिस के पास पहुच चुकी है तुरंट मतलब तुरंट कोई भी कुछ भी हाथ नहीं लगना चाहिए सारे इंटरनेट साफ कर दो जितने भी डॉक्यमेंट से चला दो अपनी अपनी पोजिशन से हट जाओ अंडर्ग्राउंड हुचा इस रैकेट के कार नामों में गुरपरीत अहुजा का केस पहला था जो पुलिस के सामने आया था लेकिन गुरपरीत खुद कहा था ये केस अब एक अजीब मोड लेने वाला था इस रैकेटर अमन्दीब कोचर हलो इस रैक्टर गुरपरीत अहुजा केस आप ही देख रहे है ना येस आप कौन दिलीप पर्धान एद्वोकेट अमरी सर से कहीं वागिल साब क्या जानते हैं इस के बारे यही कि मेरा क्लाइंट रहुल बसी नहीं जानता कि गुरुपरीत अहुजा कहा है आपका क्लाइंट हमारी वांटेड लिस्ट में है वागिल साब हर जग अलट जारी है उसके नाम का वो सरंडर करने के लिए तैयार है लेकिन वो कुछ नहीं जानता वो सिर्फ वीजा करवाता आप भी जानते हैं सब जानता हूं फेक वीजा फेक पासपोर्ड वागिल साब आप मेरे से ज्यादा कानून जानते होंगे समझाहिए उसे इस्पेक्टर साब रहुल बसी स्रेंडर कर देगा लेकिन वो सच में नहीं जानता कि गुरुपरीत अहुजा कहा है तो सिलेंडर करने दीजे वाखिल साब उसको आप क्यों बयान दे रहे हैं उसके तरफ से एक बार वो सिलेंडर करते का तो हम खुद बयान दे लेंगे उस देख रहुली भागना कोई सल्यूशन नहीं इतली बेहतर है बता दे गुरुपरीत आहुजा कहां है दिलीब जी पिछले कई सालों से धंदा कर रहा हूँ तो गुरुपरीत पहला आदमी है जिसका बेवखूव भाई पुलिस के पास गया अच्छा अब तुम मुझे बेवखूव मना रहे है अज दिलीब जी मैं आपको क्या बेवखूव मनाओंगा मैं तो खुद एक छोटा सा प्यादा हूँ तो आखा कौन है कहां रहता है कहां से हुपमों चलाता है उच नहीं पता इतना तो जानता है यही बता दे पुलिस को क्योंकि भाग के तो कहीं छुपने सकता यह रावल परसे कैसा लगा तुमां अब तक जितने भी एजेंट से मिलें उनमें सबसे सही तो यही लग रहा है पैसों के मामले में थोड़ा अडियल है पर मेरे क्या से यही सही रहेगा यह सब कुछ बाहरी नहीं आता अगर गुरुपीत का भाई Sanjay हमको पैसे दे जाता Sanjay लालची आदमी इसी ने सारा खेल बिगाड़ा गुरुपीत के साथ मिलकर सारा प्लान मनाया तो यह तो पुलिस को बता दे इसने मुझे भी डुबो दिया दो बच्चे अपने पिता और उनकी मा अपने पती के खबर और वापस लोटने का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं क्या गुरुपीत अहुजा कभी अपने घर लोटेगा? क्या उसका परिवार ये कभी जान पाएगा कि कहा है गुरुपीत? क्या हुआ है उसके साथ? और किस हालत में है गुरुपीत? क्या पुलिस की इंवेस्टिगेशन पूरे देश में फैले इस गिरोग का पता लगा कर इसमें शामिल खिलाडियों को ढून पाएगी क्या इसके जरिये वो नकली पासपोर्ट, नकली वीजा, फर्जी नौकरी और फर्जी इमिग्रेशन गिरोग के मास्टर माइंड तक पहुँच पाएगी इस केस ने पुलिस इंवेस्टिगेटिंग टीम को भी जगजोड कर रख दिया था जब ये सामने आया कि ये रैकेट किस तरह से पूरे देश में फैला हुआ था और ना जाने कितने ही लोग इसके जहांसे में आकर फस चुके थे इस रैकेट की पूरी सच्चाई हम जानेंगे कल रात ग्यारा बजे इसके इसके दूसरे और आखरी भाग में जै झाल झाल झाल